आज मैं आपके साथ सेर करने जा रहे हूं फ्रेस दही का स्विट डिप, इसे किसी भी स्टाटर के साथ खा सकते हैं या फिर पकौरे के साथ भी खा सकते हैं यह बहुत ही टेस्टी होता है और इसे बनाना बहुत ही असान है, यह दि आपको मेरा वीडियो पसंद आयते से दही का स्वीट डिप बनाने के लिए मैं यहाँ पे तीन से चार बड़े चमच दही ली हूँ, फ्रेश दही है, एक छोटा चमच चीनी, आधा छोटा चमच रोस्टेट जीरा का पौडर, आधा छोटा चमच चाट मसाला, आधा छोटा चमच लाल मिर्च का पौडर, और एक दही का स्वीट डिप बनाने के लिए सबसे बले हम दही को अच्छे से फेंट लेंगे, मैं यहाँ पे हंकट नहीं यूज कर रही हूँ, क्योंकि यह डिप थोड़ा सा धीला अच्छा लगता है, फ्रेश दही मैं ली हूँ, और इसमें बहुत ज्यादा पानी नहीं है, एक दही मैं फेटली हूँ, अब इसमें मैं सभी इंग्रेडियंट्स को डालूँगी, आधा छोटा चमच लाल मिर्च का पाउडर, आधा छोटा चमच रोस्टेट जीरा का पाउडर, आधा छोटा चमच चाट मसाला, एक चोथा चमच नमक, और एक चोटा चमच चीनी मैं डा इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, ये घर में इजली तैयार हो जाता है, कोई भी केस्ट आये हो तो इसे जट से बना कर पकॉरे के साथ या किसी भी स्टाटर के साथ आप दे सकते हैं, बहुत ही टेस्टी होता है, थोड़ी सी कालमे जिसे मैं क्टस करके डालूंगी, और इसे मैं अच्छे से मिक्स कर दूंगे, हमारा डिप बनकर तयार हो गया है, यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें